हेलो फ्रेंड्स, मैं नेम इस वैदेही पटेल अशुमे विद्यालाई तो हम लोगों ने चेप्टल 5 में अभ्यास देख लिया है, अभी हम स्वाध्याई देखेंगे तो स्वाध्याई में जो है कौश्चक में जो शब्द समानार्थी नहीं है उन पर गेरा सरकल कीजिए और समानार्थी शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए तो इसमें पंथ, रा, रास्ता और पैर तो ये तीन जो है वो समानार्थी है लेकिन ये जो है वो समानार्थी शब्द नहीं है तो इसके उपर मैंने क्या किया है? सरकल किया है तो इन तिनों को हमें वाक्य में प्रयोक करना है मैं आपको एक बताती हूँ बाकी का आपको खुद करना होगा पंथ, पंथ यानि यह पंथ सरल नहीं है रा, तो मुझे नई रा मिल गई है और रास्ता यानि यह सिधा रास्ता है आगे का है तीन चार में से यह काटा जो है वो समानाती शब्द नहीं है कुसुम, पुष्प, फूल यह तीनों समानाती शब्द है और तीनों को हमें वाक्य में प्रयोग करना है अनुठा, अनोखा, निराला, इन तीनों का एकी मीनिंग होता है एकी समानाती शब्द है लेकिन आम, आम जो है वो इसमें समानाती शब्द नहीं है तो हमें इन तीनों का वाक्य में प्रयोग करना है आगे देखते हैं जन, मनुष्य, मानव एकी समानाती शब्द है स्त्री वो समानार्थी शब्द नहीं है तो हमें इसके उपर घेरा करना है और तीनों का वाक्य में प्रयोग करना है आगे देखते हैं बाशा सजिता प्रियंका मीना आज तो चुपचाप क्यों बैठी है मंदिन नहीं जाना मीना कहती है नहीं मेरा मन नहीं लगता प्रियंका अरे हाँ आज कल तुम बहुत खेल रही हो ना मीना मैं क्रिकेटर बढ़ना चाहती हूँ पर मुझे खेलना रास नहीं आया प्रियंका क्यों मीना कल में मुहले में खेल रही थी तब गेंद ने सीमा और मौसी के घर की खिरकी का काज तोड़ दिया उन्होंने मा से सिकायद कर दी प्रियंका कहती है ओ अब समझी तेरी उदासी का रास खिलते समय दूसरों का भी ख्यार रखना चाहिए मीना आपकी बात बिलकुल सच्ची है अब मैं ध्यान रखूंगी तो इसके इसमें जो हम लोगों ने जो मैंने जितने भी पड़ा चोटा से परेग्राफ है तो उपर यूग समवाद में से व्यक्ति वाचक संग्नाए चाट कर लिखिए तो उपर यूग समवाद में जो हम लोगों ने समवाद देखा तो व्यक्ति वाचक संग्नाए चाट कर लिखिए तो इसमें व्यक्ति का नाम, जिस सेंटेंस में व्यक्ति का नाम बताता है, उसे व्यक्ति वाचक संगना है कहते हैं तो इसमें प्रियंका, मीना और सीमा, इन तिनों का है वो व्यक्ति वाचक संगना है इस व्यक्ति वाचक संगना शब्दों के लिए जिस शब्दों का उप्यों किया गया है उनकी सुची बनाए प्रियंगा के लिए आप मिना के लिए तु, तुम, मेरा, मैं और मुझे और सीमा मौसी के लिए उन्होंने है ना निचे दी गई परिभाशा को पूर्ण कीजिए जो शब्द डैस के साथ पर प्रयुक्त होते है उन्हें सर्वनाम कहते है तो जो शब्द संगना के स्थान पर प्रयुक्त होता है उन्हें सर्वनाम कहते है तो जो शब्द संगना के स्थान पर प्रयुक्त होते है उन्हें सर्वनाम कहते है वाक्यों को पढ़िये और बोलने वाले, सुनने वाले और अन्यव्यक्ति को सुचीत करने वाले जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया गया है उन्हें अलग छाट कर लिखिए मुझे बल्ले बाजी में मजा आता है मुझे हम मैज जीत गए क्या आएगा हम तुम अच्छे क्षेत्र रक्षक हो तुम तुम्हारी गेंद बाजी का जवाब नहीं तुम्हारी वह कैप्टन है वह उसने एक लंबा छक्का लगाया उसने विदानों को पढ़िए और खुद के लिए प्रयुक्त सर्वनाम शब्दों को छाट कर लिखिए अब राजी श्वयम बल्ले बाजी करने वाला है श्वयम मैं अपने आप चला जाऊंगा अपने आप हो गया मित्रों तो आज हमारा चैप्टर 5 जो है यही पर फिनिश होता है